Hi Pisces and welcome to Floral Tarot Reader. How you guys are doing Pisces? Pisces, thank you so much जिसने भी मेरा चैनल सब्सक्राइब किया, it really means a lot Pisces. मैं personal reading भी ऑफर करती हूँ, आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट सेक्शन चेक कर सकते हो। मेरा व्हाट्सएप लिंक मेंशन है, व्हाट्सएप लिंक पे क्लिक करो और अपनी personal reading बुक करो एट वेरी मिनिमम फीस। ये वीडियो दो पार्ट में डिवाइडेड है, general reading and love life reading. Time stamp नीचे मेंशन है। लेट्स चेक आपका अगस्त मंथ कैसा रहता है। आपके लिए कार्ड आया है wow, green Tara, supreme protection, you are protected, cords are being cut, move beyond limitation, trust. जितना मुझे दिख रहा है कि आप लोग बहुत ज़्यादा प्रोटेक्टेड हो अपने एंजल्स से, एंड कहीं ना कहीं मुझे ये भी दिख रहा है कि आप लोग के जो अननेसेसरी लोग थे, रिश्ते हैं, वो काफ़ी टूट रहे हैं और आप लोग एक सेल्फ इंडिपेंडेंट, एक सेल्फ कॉन्फिडेंट पर्सन दिख रहे हो। ग्रीन तारा की ब्लेसिंग्स आप तक है एंड आपको अपने ऊपर एक ट्रस्ट बना के रखने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। सो, ये है आपका मैसेज।
काफ़ी ज़्यादा आप लोग को इश्यूज आ रहे थे, काफ़ी ज़्यादा आप लोग को शायद आप लोगों के ऊपर काफ़ी डिपेंडेंट थे या को डिपेंडेंसी इश्यूज हैं वो आपके ख़त्म हो रहे हैं एंड अपने ऊपर ट्रस्ट बना के रखो पाइसीज। ये आपके लिए स्ट्रॉन्ग मैसेज आ रहा है। Let's check and energy oracle से आपके लिए क्या मैसेज आता है। आपके लिए आया है यिन एंड यांग का कार्ड। तो जितना मुझे दिख रहा है आप लोग काफ़ी बैलेंस बना के चलोगे in the month of August. Yin and yang की एनर्जी ये होता है कि आप, मुझे ऐसा दिख रहा है आपकी स्पिरिचुअल ग्रोथ बहुत बढ़ रही है in the month of August and balance. Yin and yang is just is just a message of balance. So I am seeing that आप काफ़ी बैलेंस बना के चलोगे अपनी प्रोफेशनल लाइफ में, पर्सनल लाइफ में। So there will be a lot of balance in your life. Let's check tarot से आपके लिए क्या मैसेज आता है। Angels, higher beings, ancestors. General reading for Pisces in the month of August 2023. Let's cut the deck. आपके लिए क्या मैसेज आया है? Eight of Pentacles, nice energy. Okay, Sultan, wow, and Malika of Staff, great energy Pisces, brilliant, very good cards, perfect. मुझे वही दिख रहा है ना, इंडिपेंडेंट बन रहे हो, स्ट्रॉन्ग बन रहे हो, स्ट्रॉन्ग इंडिपेंडेंट। आप वो, अब वो आप डरपोक पाइसीज नहीं रहे हो, अब वो आप हिम्मती पाइसीज बन रहे हो। एट ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है, तो आप, मुझे जितना दिख रहा है फाइनेंशियल स्टेबिलिटी आपकी इंक्रीज हो रही है, मेहनती बहुत बढ़ बन रहे हो आप, हार्ड वर्क दे रहे हो, डेडिकेशन, हार्ड वर्क, फोकस, ये सब आपका बहुत बढ़ रहा है in the month of August. Secondly मुझे ये भी दिख रहा है कि आप लोग बारह-बारह घंटे, दस-दस घंटे मेहनत कर रहे हो, काम कर रहे हो। जो लोग पढ़ाई कर रहे हैं तो आप लोग का फोकस लेवल बहुत बढ़ रहा है with the eight of pentacles card. मुझे ये भी दिख रहा है कि कहीं ना कहीं वही ना कि लोग छूट रहे हैं आपकी लाइफ में, आपकी लाइफ में बहुत सारे लोग, बहुत सारे रिश्ते छूट रहे हैं, क्योंकि आपका जो गोल है, जो ड्रीम है, आपको उसे अचीव करने में कुछ चीज़ें, कुछ पाने के लिए कुछ खोना खोना पड़ता है। It is it is very evident in this world. तो जितना वही मुझे दिख रहा है कि आप अपने गोल्स को अचीव करने में, आप फालतू के जो लोग हैं जो आपको डिस्ट्रैक्ट कर रहे, कर रहे थे, जो आपको डिस्ट्रैक्ट करते थे, आप उन्हें छोड़ रहे हो और अपने ड्रीम्स में, अपने गोल्स पे आपका और फोकस बढ़ रहा है। So very good, congratulations on that. Sultan का कार्ड है, कहीं ना कहीं मुझे ये दिख रहा है कि आप लोग शायद एक बिजनेस प्लान करने का सोच रहे हो या कुछ, ये बिजनेस की स्ट्रॉन्ग एनर्जी मुझे आ रही है, कहीं ना कहीं आप बिजनेस प्लान करने का सोच रहे हैं। Secondly I am seeing that आपका जो मार्स प्लैनेट है, अगर आप अपने वैदिक एस्ट्रोलॉजी के अकॉर्डिंग जाओगे तो आपका मार्स प्लैनेट बहुत ज़्यादा स्टेबलाइज हो रहा है, अच्छा हो रहा है, which will bring a lot of stability in your life. Secondly I am seeing that अगर आपका प्रमोशन ड्यू है अगस्त में, आपको प्रमोशन मिलेगा with a very good promotion and a very good salary hike. Thirdly ये इंडिपेंडेंसी का कार्ड है, आप लोग इंडिपेंडेंट बन रहे हो, आप लोग अब ऐसे बन रहे हो कि आपको किसी, किसी की ज़रूरत नहीं है कुछ चीज़ करने में, कुछ चीज़ के लिए। को डिपेंडेंसी इश्यूज अगर आपके चल रहे थे बहुत टाइम से, अब आपके प्लैनेट्स, आपके एंजल्स बोल रहे हैं कि बस बहुत हो, you have to be the lone wolf now. आपको अब अकेले सारे काम करने पड़ेंगे, अब आपको अकेले चलना पड़ेगा। सो, यही आ, सुल्तान की यही एनर्जी है कि आपको अपने ऊपर हिम्मत, अपने ऊपर कॉन्फिडेंस बना के रखना है। किसी पे भरोसा हो ना हो, आपको अपने ऊपर भरोसा करके रखना, और आपके अंदर जो सेल्फ कॉन्फिडेंस है वो बढ़ रहा है। So very good energies with the Malika of Staff card. Malika of Staff is the Queen of Wands card. तो कहीं ना कहीं वही आपकी कम्युनिकेशन स्किल्स मुझे बढ़ते हुए दिख रही, कम्युनिकेशन स्किल, आपकी लीडरशिप क्वालिटीज, आपके अंदर जो ब्यूटी है, कॉन्फिडेंस है, पर्सनालिटी है, ऑरा है, वो आपका बढ़ते हुए दिख रहा है। मुझे ये भी दिख रहा है पाइसीज, आप कुछ भी बोलोगे अपनी लाइफ में, कुछ भी करोगे अपनी लाइफ में, उसमें उसमें वैल्यू होगा। आप कुछ भी नॉनसेंस एक्टिविटीज़ नहीं करोगे। आसपास के जो आपके लोग हैं ना, वो आपको अब सीरियसली लेना स्टार्ट करेंगे in the month of August. Overall मुझे एक और एनर्जी दिख रही है विद द रेड एलिमेंट कि आपका शायद गुस्से का लेवल बहुत बढ़ सकता है। Queen of Wands with Sultan represents a lot of anger as well. तो प्लीज अगस्त में अपने एंगर पे कंट्रोल करके रखना है। Overall looking very positive month for you. Focus, dedication, hard work आप करते हुए दिख रहे हो। और अगर आप वही करते रहोगे उससे पैसे, स्टेबिलिटी, प्रमोशन सब कुछ होते हुए दिख रहा है। You know what, the the energies are in your favour, the energies are want you to progress in life. That is your uh, August month reading. Let's check your love life reading from now onwards. Hi Pisces and welcome to your love life reading. अगर आप किसी इंसान को लाइक करते हो, लव करते हो, उस इंसान को अपने माइंड में रखो और ये रीडिंग देखना स्टार्ट कर दो Pisces. Let's check some general energies of your love life. Okay, Life lessons and healing, okay, healing, healing का एनर्जी है, new doors opening and, uh, self love, okay. Self love तो प्रैक्टिस करनी ही है आपको, वो आपके General Reading में भी आ रहा था। यस, परफेक्ट। एंड हीलिंग का कार्ड है, कहीं ना कहीं आपका पार्टनर अभी तक हील नहीं हुआ, ये आपके पार्टनर की एनर्जी है। और जो लोग सिंगल है शायद आपकी लाइफ में न्यू लव आने वाला है। Let's check. Angels, higher beings, ancestors, love life for Pisces in the month of August 2023. Let's cut the deck. Current energy of your partner, Ten of Swords, healing, healing नहीं हुई अभी तक. Hmm. Intention of your partner, King of Coins. Um, future action of your partner, Nine of Swords, oh God. Your energy, Four of Coins, अच्छी नहीं है. Future. Hmm. Difficult energies, Pisces, very difficult energies. You are strongly dealing with, uh, um, Gemini, Libra, Aquarius, Pisces, Cancer, Scorpio, and Virgo strong energy, Virgo and Capricorn. Um, you know what, Pisces, Pisces ये है लाइफ लेसन्स एंड हीलिंग का कार्ड है। ये जो पार्टनर है वो मुझे ऐसा दिख रहा है ये आपका शायद कार्मिक पार्टनर हो सकता है। Karmic are not always, not always bad, first of all. मुझे ये एनर्जी दिख रही है कि आपने भी इस पार्टनर को हर्ट किया और आपके पार्टनर ने आपको भी हर्ट किया, दोनों ने एक दूसरे को बहुत हर्ट किया है। ये नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन दिख रही है, ये कोई पास्ट का पर्सन दिख रहा है इस, इस, इस पूरी, इस पूरी रीडिंग में। करंट एनर्जी की बात करी जाए, वो आपसे बात नहीं करना चाहते, वो आप में इंटरेस्टेड नहीं है। Secondly, they feel hurt, they feel mistreated, they feel, they feel bad. उन्हें कहीं ना कहीं एक जो करंट एनर्जी है, कहीं ना कहीं वो बहुत दुखी हैं। और मैं आपको बस एक चीज़ बोलूँगी पाइसेस, अगर आपको ये कंटिन्यू करना है वीडियो देखना कि नहीं, उन्हें अभी अकेला छोड़ दो। वो अभी उस जोन में नहीं है कि वो आपसे बातचीत करें या आपके साथ टाइम स्पेंड करें या आपसे रिकन्सिलिएशन करें। करंट एनर्जी ये है कि they want to stay alone, they don't want to talk to anyone. उन्हें टाइम चाहिए खुद के लिए, उन्हें टाइम चाहिए अपने आप को हील करने के लिए। मुझे ये भी दिख रहा है कि ये जो जैसे टेंट्स में आग लगी है तो कहीं ना कहीं उनके ऊपर वर्क प्रेशर बहुत ज़्यादा, लाइफ में उनकी बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेशंस चल रही हैं। तो ये स्ट्रॉन्ग एनर्जी आ रही है मुझे पाइसेस। अभी करंट एनर्जी में यही है कि उन्हें अकेले रहना है, उन्हें आपसे बात नहीं करनी है and, uh, they want to stay alone, that's it. बात करी जाए इंटेंशंस की, see they see you, they see you as someone equal Pisces, they see you as someone जिनके साथ एक फ्यूचर पोटेंशियल हो सकता है। तो कहीं ना कहीं इंटेंशन यही है कि वो आपको देखते हैं एज एन इक्वल पार्टनर, वो आपको देखते हैं कि आपका करियर बहुत अच्छा है, वो आपको देखते हैं कि आप एक बहुत ही strong, independent, confident, emotional person हैं। तो intention is like they don't, they don't have grudges against you, they don't, They don't see you as a negative person, but intention ये कि वो आपको अच्छा पर्सन मानते हैं। With this, with this white flower element कहीं ना कहीं वो देखते हैं कि आप एक बहुत इनोसेंट, आप एक बहुत प्योर सोल हैं। सो इंटेंशंस ये हैं। And future action nine of swords. अगर आप समझ सोच रहे हैं कि आपको ये कमिटमेंट देंगे, आपसे ये बात करेंगे, आपके पास ये दोबारा आएंगे, तो अभी मुझे कुछ नहीं दिख रहा। फ्यूचर एक्शन कुछ नहीं है। फ्यूचर एक्शन में मुझे ऐसा दिख रहा है कि इनकी लाइफ में, आपके पार्टनर की लाइफ में और तकलीफें बढ़ने वाली हैं, इनकी आपके पार्टनर की लाइफ में और स्ट्रेस लेवल्स बढ़ने वाला है। तो फ्यूचर एक्शन अभी कुछ एक्सपेक्ट मत करो, to be very honest. Your energy four of coins, वही ना, आप लोग अभी भी स्टक हो इस पर्सन में। आपके पार्टनर ने बोल दिया कि वो आपको कमिटमेंट नहीं दे पाएंगे, please don't stuck on me, move on, but अभी भी कहीं ना कहीं आपको कहीं ना कहीं उम्मीद है कि आपका ये पर्सन वापस आएगा, कहीं ना कहीं आपको ये उम्मीद है कि आपका ये पर्सन आपको कमिटमेंट देगा। You are still stuck, you are still stuck on the memories of past, you are still stuck कि ये पर्सन आएगा वापस। आप इस पार्टनर को let go नहीं कर रहे हो। और वही ये दो मैसेज आए हैं, सेल्फ लव प्रैक्टिस करो पाइसीज, अपने आप से प्यार करो, अपने आप को बिजी रखो, यही मैसेज आ रहा है आपके लिए। अपने आप से प्यार करो, अपने आप को बिजी रखो। डोंट बी ऑब्सेस्ड कि ये पर्सन कब वापस आएगा, कहाँ कब नहीं आएगा। सेकेंडली न्यू डोर्स ओपनिंग, कहीं ना कहीं आपको शायद रिश्ते आ रहे होंगे, कोई कहीं ना कहीं आपको बहुत ज़्यादा दूसरे प्रपोजल्स आ रहे होंगे, आप उनमें इंटरेस्टेड नहीं हो, आप अभी भी पास्ट में स्टक हो। Kindly love yourself Pisces, kindly अपने आप को प्रायोरिटी बनाओ। वही आपका General Reading में भी यही मैसेज आया था, कीप योरसेल्फ द प्रायोरिटी। अपने आप को तवज्जो दो, अपने आप को ये मत सोचो कि मेरा पास्ट का पर्सन नहीं आ रहा, ये टेन ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी में है तो आप फोर ऑफ कॉइन्स की एनर्जी में आ गए हो, आप खुद दुखी हो। सो इंस्टेड अगर आप उस सिचुएशन में हो, आज अपने आप को प्रॉमिस करो, अगर आप मेरा ये वीडियो देख रहे हो कि बहुत हुआ, अब मैं अपने गोल्स पे, अपने ड्रीम्स पे फोकस करूंगा। If that person is not giving me commitment, तो अब मैं अपने आप को वो नहीं करूंगा, मैं दूसरे लोगों से बात करूंगा, मैं दूसरे लोगों को डेट करूंगा, but I will not be, I will not be stuck on this person. Future में मुझे देखो, फ्यूचर में मुझे ये चीज़ दिख रही है कि आप दोनों के बीच में अगर कोई भी टेंशन थी वो ईज आउट होगी। तीन महीने के अंदर अंदर आप दोनों के बीच में जो भी डिफरेंसेस था वो सॉर्ट आउट होगा and you guys will become each other's friends. ये थर्ड पार्टी का कार्ड नहीं, ये मुझे फ्रेंडशिप का कार्ड दिख रहा है। मुझे कमिटमेंट, रिलेशनशिप की एनर्जी नहीं आ रही है, बट कहीं ना कहीं I am seeing that in the future when this things will, uh, थोड़ा फ्रिजल डाउन, तो I am seeing कि आप लोग एक, एक गुड, गुड स्पेस में आएंगे, आप लोग एक गुड एक्वेंटेंस, एक गुड फ्रेंडशिप बनोगे। मुझे ये भी दिख रहा है कि आप लोग शायद किसी पार्टी में या किसी फंक्शन में दोबारा से टकराओगे। तीन महीने के अंदर अंदर जो भी प्रॉब्लम है ना आप दोनों के बीच में सॉर्ट आउट होंगी, आप लोग दोबारा से फ्रेंड्स बनोगे। रिलेशनशिप की एनर्जी मुझे नहीं दिख रही अभी के लिए, बट डेफिनेटली आप लोग की बातचीत हो जाएगी and things will get sorted out. But for you right now Pisces is to do self love is to prioritize yourself. Past में मत जियो, पास्ट में मत रहो, क्योंकि आपका पार्टनर ना अभी बहुत टफ सिचुएशन फेस कर रहा है अपनी लाइफ में। वो कहीं ना कहीं आपको कमिटमेंट देना चाहते हैं बट नहीं दे सकते due to their outer situations in life. So you have to understand that and you don't have to punish yourself for that, Pisces. This was your love life reading. I hope you like my reading. If you like my reading, so please like, comment, share and subscribe to Floral Tarot Reader. Bye bye.